तो now welcome guys, नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग आप सभी का। देखिए मैं थोड़ा चलते चलते मॉर्निंग वॉक पे आया हूँ और चलते चलते वीडियो बना रहा हूँ, तो थोड़ा सा आपका आवाज़ में अप एंड डाउन होगा, ठीक है। तो चलिए आज शुरू करते हैं। आज टॉपिक है हमारा entrepreneurship development, entrepreneurship development या फिर एंटरप्रेन्योरशिप जो भी बोल सकते हैं आप लोग। इसमें आपका सेक पेपर होता है टू, ठीक है, और सेट सी का पेपर है, सेट ए और बी का भी पेपर मैं दे दूंगा। अभी जो मिला सामने में वो मैं आपके सामने <laughs> ले आया। semester 4 का होता है। आइए देखते हैं कि इसमें क्या क्वेश्चन आते हैं और किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो पहले ऑब्जेक्टिव बात थे, इस साल से सब्जेक्टिव कर दिया गया है। आप चाहे किसी भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई कर रहे हो, Vinoba Bhave university, B B M K U, N P U, S K M U, सब में आप सब्जेक्टिव करेगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में बहुत बच्चे फेल कर जाते थे, ठीक है। समय दो घंटे दिया जाएगा आपको और फुल मार्क्स चालीस है और क्वालिफाई करने के लिए इस पेपर में लाना होगा आपको सोलह मार्क्स, ठीक है। अब देख लेते हैं तो किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं entrepreneurship development में। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, मैंने तो कभी नहीं पढ़ा एंटरप्रेन्योरशिप उद्यमिता, फिर भी मुझे लगा कि इजी क्वेश्चन है जब मैंने पेपर को देखा तो। देखिए पहला क्वेश्चन है कि यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि answer any five question in which and question one is compulsory. किन्हीं पांच प्रश्नों के आंसर करने हैं, प्रत्येक क्वेश्चन आपका आठ मार्क्स का है, तो आठ पचे चालीस हो जाएगा ना। और क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी है, इसमें चार ऑब्जेक्टिव हैं और दो दो अंकों वाले दो क्वेश्चन हैं। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं। तो पहला ऑब्जेक्टिव है, इसमें पूछा गया है कि एक एक उद्यमी जो एक, अरे यार रुको चल चल के ना, एक उद्यमी जो एक से अधिक व्यवसायों का स्वामी होता है, मालिक होता है, उसको क्या बोलते हैं? An entrepreneur who is the owner of more than one business is called. तो दोस्तों जो ऐसा आदमी होता है ना, सबसे पहले तो बहुत गजब का आदमी होता है जी, जो एक से ज़्यादा बिजनेस संभाले, उसमें अंदर क्वालिटी होती है, उसको बोलते हैं पोर्टफोलियो एंटरप्रेन्योर, ठीक है। और आदमी, ये गुण जिस आदमी के अंदर होता है वह तो गरीब नहीं रह सकता, अमीर बनेगा ही बनेगा, ठीक है, फिक्स है। देखते हैं बी नंबर। तो बी नंबर में पूछा गया है, इसमें पूछा गया है कि उद्यमिता एक रचनात्मक गतिविधि है, किसके द्वारा कहा गया है? Entrepreneurship is a creative activity said by. तो दोस्तों यह कहा गया है आपका जोसेफ स्टिमुलस के द्वारा। आ, क्या नाम है यार, जोसेफ किसी तरह है, पोर्टफोलियो नहीं, क्या पूरा नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, यहाँ पे केवल जोसेफ लिख दिया है, तो यही होगा इसका राइट आंसर, जोसेफ। मैंने तो उद्यमिता पढ़ा ही नहीं है, थोड़ा बहुत जो जानता हूँ उसी से। देखिए सी नंबर में है, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि एक सफल उद्यमी का हॉलमार्क क्या होता है, hallmark of a successful entrepreneur. तो एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर के बहुत सारे हॉलमार्क होते हैं, जिसमें से जोखिम व वहन क्षमता ये भी है, दृढ़ता यानी कि जिसको हम लोग परसिस्टेंस बोलते हैं ये भी है, उसके बाद फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि लचीलता, ये भी है, और आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस यानी कि आत्मविश्वास, ये भी है। तो ये तो चारों ही ऑप्शन में है, इसका राइट आंसर होना चाहिए इनमें से सभी, लेकिन यहाँ पे कोई भी नहीं है। तब हमको छांटना है कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन रखता है मायने, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा जो मतलब इन सभी में चुनेंगे तो सबसे ज़्यादा जो गुण है वो सबसे बड़ा गुण है आपका आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए बंदे में। बोलते हैं ना आदमी में सेल्फ कॉन्फिडेंस है, उसके खुद को ही अपने काम पे भरोसा नहीं है तो दूसरे कैसे उसके काम पर भरोसा करेंगे, इसलिए सेल्फ कॉन्फिडेंस इसका राइट आंसर होना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, मैं ये बोल रहा हूँ, ठीक है। इसको आप थोड़ा सा देख सकते हैं अपने में, क्योंकि इसका राइट आंसर आपको मिलेगा नहीं बुक में। आगे देखते हैं तो डी नंबर क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि निर्णय निवेश लेने के बाद कौन सा चरण शुरू होता है, which phase start after the investment decision is taken. तो उसके बाद शुरू होता है नॉर्मलाइजेशन फेज, जिसको हम लोग बोलते हैं सामान्य चरण, नॉर्मलाइजेशन फेज या सामान्य चरण, ठीक है। आगे देखते हैं, अब आता है ग्रुप बी। इसमें आपको किन्हीं दो आंसर करने होंगे, शॉर्ट नोट्स लिखना होगा, दो दो मार्क्स वाले। Write short notes on the following, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। और दो अंक वाले क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको लगभग फिफ्टी वर्ड्स में करना है, उससे ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि समय आपके पास कम होता है, दो घंटा। और अगर आप अच्छे से मतलब एकदम beautiful writing, good hand writing के साथ लिखते हैं ना, तो मार्क्स तो बारिश की तरह हो गया यार। क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें उद्यम की अवधारणा यानी कि कॉन्सेप्ट ऑफ एंटरप्रेन्योर कैसा होता है वो बताना है। बी नंबर है मध्यम उद्योग के बारे में लिखना है, थोड़ा सा पचास शब्द, ठीक है, मीडियम एंटरप्राइज के बारे में। अब आते हैं सभी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, और ये है आपके आठ मार्क्स वाले, और इसका आंसर करना है आपको दो सौ शब्दों में। कितने शब्दों में? दो सौ शब्दों में। तो पहला है आपका, और जितने भी आठ मार्क्स वाले हैं केवल चार ही बनाने हैं। तो पहला है एक अच्छे उद्यमी की विशेषताओं की व्याख्या कीजिए, explain the characteristics of a good entrepreneur. तो एक गुड एंटरप्रेन्योर के बहुत सारे गुण होते हैं, जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा था, ठीक है, दृढ़ संकल्प हो गया, लचीलापन हो गया, फ्लेक्सिबिलिटी, सेल्फ कॉन्फिडेंस, उन सबको लिखना है। थ्री नंबर देखते हैं तो इसमें पूछा गया है कि उद्यमिता किसी देश के लिए क्यों महत्वपूर्ण है, विवेचना करें। जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वह किसी भी देश के लिए क्यों महत्वपूर्ण होते हैं वो बताना है। और एक चीज़ इसमें बता सकते हैं कि एंटरप्रेन्योर के बिना ना देश बेजान सा लगेगा, ठीक है। और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी एंटरप्रेन्योर ही बने, भले छोटा बने लेकिन ज़रूर बने। फोर नंबर इसमें पूछा गया है कि उद्यमी होने के नाते आप अपने व्यवसाय के भविष्य के लिए कैसी योजना बनाएंगे, फ्यूचर प्लान आपका क्या होगा, वो चीज़ बताना है। Begin an entrepreneur, how would you plan for your business future, ठीक है।
और वीडियो के एंड में मैं एक बात बोलूँगा, अभी तो पहले क्वेश्चन कर लेता हूँ, उसके बाद सलाह रहेगी, आप लोग मानेंगे चाहे नहीं मानेंगे, आपकी मर्जी। फाइव नंबर है कि एक सूक्ष्म उद्योग की अवधारणा लिखिए। एक छोटा सा उद्योग क्या होता है उसके बारे में बताना है, इसकी विशेषताओं को दीजिए, ठीक है, इसकी विशेषताएं दीजिए। Write the concept of micro industries, give its feature. आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें पूछा गया है पूछा गया है ये कि आप अपने प्रोजेक्ट के लिए फंडिंग कैसे जुटाएंगे वो बताना है। How do you how did you raise funding for your project. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सिक्स। नेक्स्ट देखते हैं तो क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें पूछा गया है कि सार्वजनिक और निजी प्रणाली के बीच उत्तेजना की अंतर करें। Differentiate between public and private system of stimulation, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तो हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, इसमें पूछा गया है कि औद्योगिक प्रौद्योगिकी के कार्य क्षेत्र की विवेचना करें, ठीक है। Discuss the scope of industrial technology. और आपका अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें अगर आप बनाते हैं तो इसमें आपको दो प्रश्नों के आंसर करने होंगे। पहला है निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है, और पहला है वित्तीय सहायता, फाइनेंशियल सपोर्ट, दूसरा है उद्यमी की भूमिका, रोल ऑफ एंटरप्रेन्योर, ठीक है। तो ये थे आपका पेपर, E T P का पेपर, sec paper टू और सेट सी। इसके बाद सेट वन और सेट बी का भी एग्जाम हो गया है, तो मैं ला के दे दूंगा। बहुत सारे यूनिवर्सिटी हैं जिसमें भी पहले एग्जाम होता है, मैं उसी का पेपर ला के देता हूं ताकि आपकी एग्जाम में हेल्प हो जाए और बहुत सारे क्वेश्चन आपके मैच कर जाएँ, ठीक है, और एग्जाम बहुत अच्छे से जाए। देखिए मैं एक चीज़ बोल रहा था कि आप लोग जितने भी लोग वीडियो देख रहे होंगे, पक्का है कि सब एटीन प्लस होंगे, ठीक है। देखिए दोस्त, मैं एक चीज़ बोलूँगा कि आप चाहे जितना भी कमाते हैं आपके पिताजी, मुझे मालूम नहीं, पचास लाख, एक लाख, ठीक है, या पाँच हज़ार, दस हज़ार, जितना भी कमाते हैं, एक चीज़ बोलूँगा कि अगर जब आप इक्कीस साल के हो जाएं, ठीक है, इक्कीस साल के हो जाएं, सही बता रहा हूँ दोस्त, सबसे पहले ग्रेजुएशन करने के बाद आप अपने रोज़गार को ढूंढें कि अपना खर्चा आप स्वयं उठा सके, ऐसा कोई काम कर लें, ठीक है। सरकारी नौकरी की तैयारी करना चाहते हैं तो मैं बता दूं, यह सरकारी नौकरी की तैयारी एक बर्बादी है। अगर आप इसमें करना ही चाहते हैं तो हाँ, अगर आप में वो गुण है, कैपेसिटी है, तो दो साल दीजिए, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आप दो साल से ज़्यादा दे रहे हैं सरकारी नौकरी के प्रिपरेशन के पीछे, तो मेरे ख्याल से आप सबसे बड़े बुड़बक हैं आजकल के ज़माने में। पढ़े लिखे जिसको बुड़बक कहते हैं वो हैं, बाकी आपकी मर्जी, ठीक है। तो सबसे बड़ी सलाह यह है कि जब भी आप ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाए, सबसे पहले अपने रोज़गार की तलाश करें, चाहे आपके पिताजी कितने भी अमीर आदमी, रईस आदमी क्यों ना हो। बाकी आपकी मर्जी यार, आपका पैर आपकी कुल्हाड़ी। मुझे तो केवल <laughs> सजेशन देना बनता है, ठीक है, क्योंकि मेरे दोस्त हैं। और अल्टीमेटली जब आप काम करते हैं ना, तो अल्टीमेटली दोस्तों हमारे कंट्री को ही फ़ायदा होता है, देश को ही फ़ायदा होता है। बाकी आपकी मर्जी, जैसा करेंगे एज you wish, ठीक है। Thank you, all the best. अगर आप मेरी बातें अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.